श्रीमत भगवत गीता ज्यान कर्म सन्यास योग श्री भगवान बोले मैंने इस अविनाशी योग को सूर्य से कहा था सूर्य ने अपने पुत्र वेवस्बत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा इक्षवाकू से कहा परन तप अर्जुन इस प्रकार परंपरा से प्राप्त इस योग को राज रिश्यों ने जाना किन्तो उसके बाद वह योग बहुत काल से इस पृत्वी लोक में लुप्त प्राय हो गया तो मेरा भक्त और प्रिय सखा है इसलिए वही यह पुरातन योग आज मैंने तुझको कहा है क्योंकि यह योग बड़ा ही उत्तम रहस्य है अर्जुन बोले आपका जन्म तो अर्वाचीन अभी हाल का है और सूर्य का जन्म कल्प के आदी में हो चुका था तब मैं इस बात को कैसे समझूं कि आपने ही कल्प के आदी में सूर्य से यह योग कहा था श्री भगवान बोले परंतब अर्जुन मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं उन सबको तु नहीं जानता किन्तु मैं जानता हूँ मैं अजन्मा और अविनाशी स्वरूप होते हुए भी तथा समस्त प्राणियों का इश्वर होते हुए भी अपनी प्रकृती को अधीन करके अपनी योग माया से प्रकट होता हूँ भारत जब जब धर्म की हानी और अधर्म की वृद्धी होती है तब तब ही मैं अपने रूप को रचता हूँ साधू पुरुशों का उद्धार करने के लिए पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरहां से स्थापना करने के लिए मैं युग-युग में प्रकट हुआ करता हूँ अरजुन मेरे जन्म और कर्म दिव्य हैं इस प्रकार जो मनुश्य तत्व से जान लेता है वह शरीर को त्याग कर फिर जन्म ग्रहन नहीं करता किन्तु मुझे ही प्राप्त होता है पहले भी जिनके राग, भय और क्रोध सर्वता नश्ट हो गए थे और जो मुझ में अनन्य प्रेम पूर्वक स्थित रहते थे ऐसे मेरे आश्रित रहने वाले बहुत से भक्त, उप्रियुक्त ज्यान रूप तब से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं अर्जुन जो भक्त मुझे जिस प्रकार भजते हैं, मैं भी उनको उसी प्रकार भजता हूँ क्योंकि सभी मनुश्य सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुसरन करते हैं इस मनुश्य लोक में कर्मों के फल को चाहने वाले लोग देवताओं का पूजन किया करते हैं क्योंकि उनको कर्मों से उत्पन होने वाली सिध्धी, शीग्र मिल जाती है ब्रह्मन, शत्रिय, वैश्य और शूद्र इन चार वर्णों का समुह, गुण और कर्मों के विभाग पूर्वक मेरे द्वारा रचा गया है इस प्रकार उस रिष्टी रचना आदी कर्म का करता होने पर भी, मुझ अविनाशी परमेश्वर को तु वास्तव में अ करता ही जान कर्मों के फल में मेरी स्प्रिहा नहीं है, इसलिए मुझे कर्म लिप्त नहीं करते इस प्रकार जो मुझे तत्व से जान लेता है वेह भी कर्मों से नहीं बंधता पूर्वकाल के मुमुक्ष्यों ने भी इसी प्रकार जानकर ही कर्म किये है इसलिए तो भी पूर्वजों द्वारा सदा से किये जाने वाले कर्मों को ही कर कर्म क्या है और अकर्म क्या है इस प्रकार इसका निर्णए करने में बुद्धी मान पुरुष भी मोहित हो जाते हैं इसलिए वह कर्म तत्व मैं तुझे भली भांती समझा कर कहूंगा जिसे जानकर तो अशुब कर्म बंधन से मुक्त हो जाएगा कर्म का स्वरूब भी जानना चाहिए और अकर्म का स्वरूब भी जानना चाहिए तथा विकर्म का स्वरूब भी जानना चाहिए क्योंकि कर्म की गती गहन है जो मनुश्य कर्म में अकर्म देखता है और जो अकर्म में कर्म देखता है वह मनुश्यों में बुद्धी मान है और वह योगी समस्त कर्मों को करने वाला है जिसके संपूर्ण शास्त्र सम्मत कर्म बिना कामना और संकल्प के होते हैं तथा जिसके समस्त कर्म ज्यान रूप अगनी के द्वारा भस्म हो गए हैं उस महा पुरुष को ज्यानी जनभी पंडित कहते हैं जो पुरुष समस्त कर्मों में और उनके फल में आसत्ती का सर्वता त्याग करके संसार के आश्रय से रहित हो गया है और परमात्मा में नित्यत रिप्त हैं वह कर्मों में भली भांती बर्तता हुआ भी वास्तव में कुछ भी नहीं करता जिसका अंतह करण और इंद्रियों के सहित शरीर जीता हुआ है और जिसने समस्त भोगों की सामगरी का परित्याग कर दिया है ऐसा आशा रहित पुरुष केबल शरीर संबंधी कर्म करता हुआ भी पाप को नहीं प्राप्त होता जो बिना इच्छा के अपने आप प्राप्त हुए पदार्थ में सदा संतुष्ट रहता है जिसमें इर्श्या का सर्वता अभाव हो गया है जो हर्श शोक आदी द्वंदों से सर्वता अतीत हो गया है ऐसा सिद्धी और असिद्धी में सम रहने वाला कर्म योगी कर्म करता हुआ भी उनसे नहीं बंधता जिसकी आसकती सर्वता नश्ट हो गई है जो देहा भिमान और ममता से रहित हो गया है जिसका चित निरंतर परमात्मा के ग्यान में स्थित रहता है ऐसे केवल यग्य संपादन के लिए कर्म करने वाले मनुश्य के संपूर्ण कर्म भली भांती विलीन हो जाते हैं जिस यग्या में अरपन आदी भी भ्रह्म है और हवन किये जाने योग्य द्रव्य भी भ्रह्म है तथा भ्रह्म रूप करता के द्वारा भ्रह्म रूप प्राप्त किये जाने योग्य फल भी भ्रम ही है दूसरे योगी जन देवताओं के पूजन रूप यग्य का ही भली भांती अनुष्ठान किया करते हैं और अन्यय योगी जन परब्रम्य परमात्मा रूप अगनी में अभेद दर्शन रूप यग्य के द्वारा ही आत्मा रूप यग्य का हवन किया करते हैं अन्यय योगी जन श्रोत्र आदी समस्त इंद्रियों को सैयम रूप अगनियों में हवन किया करते हैं और दूसरे योगी लोग शब्दादी समस्त विश्यों को इंद्रिये रूप अगनियों में हवन किया करते हैं दूसरे योगी जन इंद्रियों की संपूर्ण क्रियाओं को और प्राणों की समस्त क्रियाओं को ज्ञान से प्रकाशित आत्मसयम योग रूप अगनी में हवन किया करते हैं कई पुरुष द्रव्य संबंधी यग्य करने वाले हैं कितने ही तपस्या रूप यग्य करने वाले हैं तथा दूसरे कितने ही योग रूप यग्य करने वाले हैं और कितने ही अहिंसा आधी तीक्षन व्रतों से युक्त यतन शील पुरश स्वाध्याय रूप ज्ञान यग्य करने वाले हैं दूसरे कितने ही योगी जन अपान वायू में प्राण वायू को हवन करते हैं वैसे ही अन्य योगी जन प्राण वायू में अपान वायू को हवन करते हैं तथा अन्य कितने ही नियमित आहार करने वाले प्राणायाम परायन पुरुष प्राण और अपान की गती को रोग कर प प्राणों को प्राणों में ही हवन किया करते हैं ये सभी साधक यग्यों द्वारा पापों का नाश कर देने वाले और यग्यों को जानने वाले हैं कुरुश्रेष्ट अर्जन यग्यों से बचे हुए प्रसाद रूप अमरित को खाने वाले योगी जन सनातन परभ्रम परमात्मा को प्राप्त होते हैं और यग्यों न करने वाले पुरुश के लिए तो यह मनुश्य लोग भी सुक दायक नहीं है फिर परलोग कैसे सुक दाय हो सकता है इसी प्रकार और भी बहुत तरहां के यग्यों वेद की वाणी में विस्तार से कहे गए हैं उन सबको तो मन इंद्रिये और शरीर की क्रिया द्वारा संपन्न होने वाले जान इस प्रकार तत्व से जानकर उनके अनुष्ठान द्वारा तो कर्म बंधन से सर्वता मुक्त हो जाएगा परंतप अर्जुन द्रव्य मय यग्य की अपेक्षा ज्यान यग्य अत्यंत श्रेश्ट है क्योंकि यावन मात्र संपूर्ण कर्म ज्यान में समाप्त हो जाते हैं उस ज्यान को तु समझ श्रोत्रिये ब्रह्म निष्ठ आचार्य के पास चाकर उनको भल जलता पूर्वक प्रशन करने से परमात्म तत्व को भली भांती जानने वाले वे ज्यानी महात्मा तुझे उस तत्व ज्यान का उप्तेश करेंगे जिसको जानकर फिर तु इस प्रकार मोह को नहीं प्राप्त होगा तथा अर्जुन जिसके ज्यान के द्वारा तु संपूर्ण भूतों को निह शेश भाव से पहले अपने में और पीछे मुझ सचिदानन्द घन परमात्मा में देखेगा यदि तु अन्य सब पापियों से भी अधिक पाप करने वाला है तो भी तु ज्यान रूप नौका द्वारा नी संदेह संपूर्ण पापों को भली भांती लांग जाएगा क्योंकि अर्जुन जैसे प्रज्वलित अगनी इंधन को भस्म मय कर देता है वैसे ही ज्यान रूप अगनी संपूर्ण कर्मों को भस्म मय कर देता है इस संसार में ज्यान के समान पवित्र करने वाला नी संदेह कुछ भी नहीं है उस ज्यान को कितने ही काल से कर्म योग के द्वारा शुद्धान तह करण हुआ मनुष्य अपने आप ही आत्मा में पा लेता है जीतेंद्रिये, साधन परायन और श्रद्धावान मनुष्य ज्ञान को प्राप्त होता है तथा ज्ञान को प्राप्त होकर वह बिना विलंब के ततकाल ही भगवत प्राप्ती रूप परम शांती को प्राप्त हो जाता है विवेख हीन तथा श्रद्धा रहित और संचय युक्त पुरुष परमार्थ से भ्रष्ट हो जाता है उनमें भी संचय युक्त पुरुष के लिए न तो यह लोख है न परलोख है और न सुक ही है धननजय जिसने कर्म योग की विधी से समस्त कर्मों का परमात्मा में अरपन कर दिया है और जिसने विवेख द्वारा समस्त संचयों का नाश कर दिया है ऐसे स्वाधीन अंतह करण वाले पुरुष को कर्म नहीं बांधते इसलिए भरतवन्शी अरजुन तो हृदे में स्थित इस अज्ञान जनित अपने संचय का विवेख ज्ञान रूप तलवार द्वारा छेदन करके समत्व रूप कर्म योग में स्थित हो जा और युध के लिए खड़ा हो जा